नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा जो है ना इंफॉर्मेटिव और एक जो नॉलेजफुल टॉपिक को यहाँ पर हम कवर करने जा रहे हैं। बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि भैया पैसे कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें। मुझे भी ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी और शायद आप लोगों को भी है ना प्रॉब्लम आती होगी कि भैया जो हमारी जो हार्ड अर्न मनी है उसको हम कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें। अगर हम डायरेक्टली बैंक के अंदर एफ डी आर डी करवाते हैं तो वहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ना काफ़ी ज़्यादा कम है, और अगर हम हमारे देश का इन्फ्लेशन रेट देखते हैं तो वो है ना उस रेट के है ना अप्रोक्सीमेटली करीब है। तो अगर हम बैंक के अंदर एफ डी आर डी करवाते हैं तो हमें अपने ही पैसे के ऊपर नुकसान हो जाता है, जो कि एक हमारी सही इन्वेस्टिंग नहीं है। अगर हम डायरेक्टली stock market के अंदर कूदते हैं या डायरेक्टली हम है ना अगर स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कई बार हमारा जो डिसीजन है, हमने जो एनालिसिस किया वो रॉन्ग भी हो सकता है। अगर मैं येस बैंक का इधर एग्जांपल दूं तो आपने देखा होगा कि येस बैंक कभी है ना साढ़े चार सौ रुपये के आसपास है ना इधर ट्रेड करा था, लेकिन आज की डेट में देख सकते हो आप पंद्रह या बीस रुपए के आसपास है ना उस रेंज के अंदर है ना इधर ट्रेड करा। अगर हमने उस टाइम के अंदर येस बैंक के अंदर इन्वेस्टिंग की हुई थी तो हमारे पैसे पर हमें कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता था। लेकिन इसके रिवर्स भी हो सकता है कि अगर हमने कोई स्टॉक्स खरीदा होता है वो चार पांच गुना ज़्यादा जो है ना हमें रिटर्न दे सकता है। लेकिन यहाँ पर है ना रिस्क फैक्टर बहुत ही ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाता है। लेकिन हमें इन्वेस्टिंग इस तरह से करनी है कि भैया हमारा जो रिस्क है ना वो बहुत ही ज़्यादा कम हो, ताकि जो माइंड के अंदर हमारी शांति भी रहे और साथ में है ना भैया हमारा पैसा भी ग्रो होता जाए। इसलिए हम लोग है ना आगे अपना स्टेप बढ़ाते हैं mutual fund की तरफ। mutual fund के अंदर भी अगर आप लोग देखोगे ना, जो यहाँ पर है ना जो index fund है ना काफी ज्यादा पॉपुलर हो रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर है ना जिस तरह से इंडेक्स बिहेव करेगा, जिस तरह से इंडेक्स बढ़ेगा, जिस तरह से हमारे देश की दोस्तों ग्रोथ होगी, हमारे देश का जो मार्केट है, Nifty है, सेंसेक्स है, ग्रो होगा, उस तरह से जो index fund परफॉर्म करते हैं। और ये एक पैसिव इन्वेस्टिंग भी है जिसका है ना लॉन्ग टर्म के अंदर है ना बहुत अच्छा जो बेनिफिट यहाँ पर मिलता है। जब बात दोस्तों है ना इधर index fund की हो रही है तो यहाँ पर है ना आपके पास है ना index fund के अंदर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो Nifty 50 index fund है जिसके अंदर है ना आपको जो पचास जो बड़ी कंपनी है हमारे देश की वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है। उसके बाद जो Nifty next fifty index fund है, उसके बाद यानी कि जो लार्ज जो पचास कंपनी है उसके बाद की जो कंपनियां हैं इसके अंदर रहती है। यहाँ पर जो Nifty Mid Cap 150 जो index fund है उसके अंदर भी है ना दोस्तों जो मिड कैप की जो 150 कंपनी है वो इन्वॉल्व रहती है। उसके बाद यहाँ पर जो nifty 250 जो स्मॉल जो कैप की जो index fund है वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है, यानी कि जो 250 जो स्मॉल कैप की जो अपने आप में जो रैंकिंग कंपनी है वो यहाँ पर मिल जाता है। और यहाँ पर साथ में जो निफ्टी माइक्रो कैप दोस्तों 250 जो index fund है वो भी देखने को मिल जाता है। यानी जो इंडेक्स की बात करें तो आपको कई सारे जो index fund देखने को मिल सकते हैं और उनके द्वारा हम इन्वेस्टिंग कर सकते हैं। अब अगर आप लोग इनका रिटर्न देखोगे तो रिटर्न भी आपको है ना अलग अलग कैटेगरी के अंदर है ना आपको वेरी करता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो एक माइंड में हमारे ये भी कंफ्यूजन हो जाता है भैया कौन से index fund में इन्वेस्टिंग करें। अगर हम बात करें कि भैया अगर index fund के अंदर ही इन्वेस्टमेंट करना है तो क्या इन सभी के अंदर हमें एसआईपी करनी चाहिए कि भैया जो है ना Nifty 50 में भी, स्मॉल कैप में भी, मिड में भी, माइक्रो में भी। तो यहाँ पर उसके लिए हमारे पास पैसा ज़्यादा होना चाहिए और ये एक सही इन्वेस्टिंग भी नहीं होगी। अगर मैं एक एग्जाम्पल की बात करूं, जैसे मान के चलो दोस्तों आपको सेब भी खानी है, आपको बनाना भी खाना है, अमरूद भी खाना है, चिल्ली लीची भी खानी है, और भी कई फ्रूट आपको खाने हैं और आप लोग सोच रहे हैं भैया पैसे भी मेरे पास लिमिटेड है तो फिर क्या करें। सिंपली आप है ना चाट खरीद लीजिए, आप चाट खा लीजिए, क्योंकि चाट के अंदर है ना आपको थोड़े थोड़े अमाउंट में जो सभी फ्रूट मिल जाएंगे और उसका जो डेलिशियस मतलब जो है ना एक आपके लिए है ना जो आप चाह रहे हो कि हम मैं सभी फ्रूट खा लूं, तो उसकी रिक्वायरमेंट भी आपको मिल जाती है। अब आप लोग बोलोगे कि भैया जो ये चार्ट है और जो डायरेक्टली जो stock market के अंदर जो ये index fund बता रहे हो, इनको आप कहां से रिलेट करेंगे। चलिए हम रिलेट कर देते हैं। देखिए यहां पर जितने भी जो index fund है, जैसे Nifty 50 है, निफ्टी जो दोस्तों जो 250 जो स्मॉल कैप है, मिड कैप वाले जो index fund रहते हैं, इनको आप है ना सबके अंदर इन्वेस्टिंग करने के बजाय है ना एक ऐसा दोस्तों जो index fund है जो कि पूरे मार्केट को, को है ना इधर कवर करता है, उसके अंदर आप है ना इन्वेस्टिंग कर सकते हो। हाँ बिल्कुल आपने सही सुना। तो यहां पर मैं बात कर रहा हूं Nifty total market index fund की। Nifty total market index fund के अंदर क्या रहता है दोस्तों, यहां पर जो जितनी मैंने कैटेगरी आपको बताई है वो सारी इसके अंदर इंक्लूड हो जाती है। और जो मैंने चार्ट आपको एग्जांपल दिया था उसका दोस्तों जो डेलिशियस साथ में जो पूरे मार्केट का जो बेनिफिट है ना यहां पर आपको देखने को मिल जाता है। यहां पर अगर दोस्तों Nifty total market index fund की बात करते हैं तो यहां पर आपको ना 750 जो कंपनियों का दोस्तों जो है ना बास्केट देखने को मिल जाता है। अगर हम इसको कैटेगराइज भी करते हैं तो यहां पर जो लार्ज कैप है सत्तर परसेंट के अंदर जो है ना इसके अंदर जो वेटेज रहता है, और जो दूसरे दोस्तों यहाँ पर जो दूसरे जो इंडेक्स रह जाते हैं उनके अंदर है ना थर्टी परसेंट का जो एक्सपोजर इधर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो रिटर्न्स है ना वो भी आपको अच्छे खासे दिखाई दे जाएंगे। और साथ में आप लोग एक बात और दोस्तों है ना ध्यान रखिए, हमारे देश में सिर्फ एक ही ऐसा फंड हाउसेज है जो कि है ना इधर Nifty total market index fund के अंदर है ना इन्वेस्टिंग करता है। तो हम सबसे पहले है ना यहाँ पर Nifty 50, Nifty mid cap, Nifty small cap और निफ्टी जो माइक्रो कैप है उनके अगर हम रिटर्न देखते हैं तो यहाँ पर Nifty 50 के फोर्टीन पॉइंट जो पॉइंट थ्री थ्री परसेंट का रिटर्न है, जबकि मिड कैप का अगर आप लोग देखोगे यहाँ पर बाईस परसेंट के अप्रोक्स है। Nifty small cap का यहाँ पर है ना nineteen point seventy five percent तक का जो रिटर्न है। निफ्टी माइक्रो कैप का है ना twenty seven point sixty nine percent का। तो अगर आप जिस तरह से दोस्तों आगे जाएंगे तो आपको जो रिटर्न है ना इधर बढ़ते हुए दिखाई दे जाएंगे। साथ में मैंने दोस्तों चार्ट के थ्रू भी EXPLAIN इधर आपको कर देता हूं। जैसे कि अगर आप लोग ये लाइन देखोगे यहाँ पर जो ये निफ्टी माइक्रो कैप की है तो किस तरह का जो इसने इधर रिटर्न दिया है। अगर आप इस लाइन को देखते हैं Nifty Mid cap की है तो इस तरह का जो रिटर्न दिया है। यहाँ पर जो Nifty 50 है ना यहाँ पर आपको सबसे नीचे है ना इधर दिखाई दे जाएगा। अगर हम दोस्तों देखते हैं ना एनएससी का जो डाटा अगर हम देखते हैं तो ओवरऑल अगर आप लोग देखोगे ना जिस तरह से दोस्तों जो Nifty 50 का जो रिटर्न है उससे ज्यादा जो रिटर्न है ना यहाँ पर स्मॉल कैप, मिड कैप और साथ में जो माइक्रो कैप ने इधर दिए हैं। तो यहाँ पर है ना अगर हम जो रिटर्न की बात करते हैं तो Nifty 50 से जो अच्छे रिटर्न है ना आपको जो दूसरे index fund के अंदर है ना इधर दिखाई दे जाएंगे। साथ में अगर आप लोग ये देखते हैं कि जैसे हम बात करते हैं total market index fund के बारे में, तो यहां पर देखिए Nifty 50 के अंदर है ना जो index fund है उसके अंदर है ना जो स्टॉक्स रहते हैं वो पचास रहते हैं, जो बड़ी बड़ी जो कंपनियां रहती हैं उसके पचास स्टॉक्स रहते हैं। लेकिन जो Nifty total market index fund है उसके अंदर है ना आपको सात सौ पचास कंपनियों का जो एक्सपोजर है ना वो देखने को मिल जाता है। अगर हम सेक्टर की बात करते हैं Nifty 50 के अंदर मात्र है ना चौदह सेक्टर कवर होते हैं, लेकिन total market index fund के अंदर है ना बाईस जो सेक्टर है ना वो इधर कवर होते हैं। अगर मार्केट कैप कवरेज की बात करते हैं तो Nifty 50 है ना यहाँ पर 59% जो total market कैप है ना, अगर हम Nifty की बात करते हैं, हमारे देश का दोस्तों जो टोटल जो है ना ओवरव्यू मार्केट कैप की बात करते हैं 59% कवर करता है। लेकिन यहाँ पर जो Nifty total market index fund है ना, वो यहाँ पर 96% है ना वो कवर करता है। मार्केट कैप स्प्लिट की बात करते हैं तो यहाँ पर जो Nifty 50 है 100% जो लार्ज कैप है, लेकिन यहाँ पर जो total market index है वो लार्ज कैप है ना अप्रोक्स है ना 70% इधर है, मिड कैप के अंदर आपको 16.5154% है, और जबकि स्मॉल कैप और जो माइक्रो कैप है यहाँ पर 12.95% है। तो आपको है ना भैया जो ओवरऑल है ना आपको जो एक्सपोजर मिलेगा, लार्ज कैप का भी मिलेगा, मिड कैप का भी मिलेगा, स्मॉल कैप का भी मिलेगा और माइक्रो कैप का भी मिलेगा। तो इस एक्सपोजर के साथ है ना हमारा जो रिटर्न है, जो अगर इन्वेस्टिंग है वो इधर डाइवर्सिफाई हो जाती है। अगर हम रिटर्न प्रोफाइल देखते हैं कि Nifty 50 की और साथ में यहाँ पर जो Nifty total market index fund की, तो Nifty 50 का वन ईयर का आपको है ना 19.48% का रिटर्न दिखाई देगा, लेकिन Nifty total market index fund का आपको 26.47% दिखाई देगा। तीन साल का देखते हैं तो ये है ना आपको साढ़े पंद्रह परसेंट से ज्यादा दिखाई देगा Nifty 50 का, लेकिन Nifty total market का आपको यहाँ पर है ना साढ़े उन्नीस परसेंट के आसपास दिखाई देगा। पांच साल का रिटर्न देखोगे तो Nifty 50 का 14.79% है, जबकि यहाँ पर Nifty total market का 16.46% है। दस साल का तेरह परसेंट के अप्रोक्स Nifty 50 का है और यहाँ पर पंद्रह परसेंट के अप्रोक्स इधर है ना Nifty total market का। पंद्रह साल का अगर आप देखोगे तो फोर्टीन परसेंट Nifty 50 का, और जबकि जो Nifty total market का है आपको पंद्रह परसेंट से ज्यादा दिखाई देगा। यानी अगर आप रिटर्न प्रोफाइल देखेंगे, आप है ना यहाँ पर है ना एक, तीन, पांच, दस साल और पंद्रह साल तक का अगर एक्सपोजर देखते हैं कि भैया किस तरह के रिटर्न मिले हैं, तो रिटर्न के हिसाब से यहाँ पर है जो Nifty total market ने है ना इधर Nifty 50 को हमेशा इधर है ना बीट किया है। और यहाँ पर आपको जो एक्सपोजर है ना बहुत सारी चीजों का इधर मिल जाता है कि आप है ना इधर भैया mid cap, small cap, large cap सभी का एक्सपोजर इधर मिल जाता है। और अगर हम बात इन्वेस्टिंग की कर रहे हैं, अगर हमें इन्वेस्टमेंट करना तो मेरे हिसाब से मुझे इधर बेस्ट लगता है कि भैया जो है ना total market जो इंडेक्स है उसके अंदर हम इन्वेस्टमेंट करके ये तीनों का जो अगर हम एक्सपोजर की बात करते हैं ना वो यहां पर ले सकते हैं। रिटर्न के हिसाब से भी हम देखते हैं, रिस्क रिवार्ड रेशो के हिसाब से भी हम देखते हैं, और भी अगर हम पैरामीटर को इधर चेक करते हैं तो यहां पर ओवरऑल है ना मुझे इन सभी इंडेक्स फंडों से अच्छा जो है ना total market index fund इधर अच्छा लग रहा है। तो अगर हम अपने वीडियो के कंक्लूजन पर पहुंचते हैं और ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो यहां पर आपको है ना जो total market index जो फंड रहता है और जितने भी दोस्तों जो Nifty के जो index fund रहते हैं उनसे यहां पर अच्छा ही परफॉर्म कर रहा है। साथ में यहां पर है ना दोस्तों जो हमारा जो रिस्क रिवार्ड रेशियो है वो भी हमें बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है। अगर हम रिस्क की बात करते हैं वो यहां पर बहुत कम हो जाता है क्योंकि ओवरऑल जो मार्केट का एक्सपोजर है ना हमें एक ही फंड के अंदर दिखाई दे, दे, दे जाता है। यहां पर है ना जिस तरह से हमारा ओवरऑल दोस्तों जो भारत देश की जो इकोनॉमी है बूम करेगी उसी तरह का जो index fund के अंदर है ना उसकी जो सेम रिप्लिका है ना आपको इधर दिखाई देगी और उसी तरह के जो हमारे रिटर्न है ना वो आने वाले समय में ग्रो हो सकते हैं। तो इसलिए मेरे हिसाब से तो मुझे है ना जो total market index fund इधर है ना अच्छा लगता है। आपका क्या कमेंट है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर सकते हो। दोस्तों फिर मिलेंगे इस तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।